नमस्कार बच्चों, हमने पिछले वीडियो में जो है Vrinda से रिलेटेड टॉपिक का अध्ययन किया। आगे हम इसके नए से टॉपिक पर ध्यान देंगे। आइए इसको समझते हैं। इसमें जो है Vrinda ने अपने अनेकानेक जो है मनोभावों को Vrinda और उस सखी जो उसकी मेन जो है केंद्र बिंदु बन रही है, सह सहायिका है Vrinda की, तो वह जो है उस चाची से अनेक प्रकार के अपने भावों को Vrinda के थ्रू जो है समझ रही है, जान रही है कि Vrinda के लिए उसका क्या भाव है, उसके प्रति क्या भाव है। वह अपनी तुलना जो है Vrinda से कई रूपों में की है। आइए इसमें आगे देखते हैं क्या होता है। कहते हैं कि Vrinda मुझसे कहीं कुछ बड़ी रही होगी। यह जो सखी है यह अपने भाव को व्यक्त कर रही है, परंतु कहती है कि उसका जो नटखटपन है, जो उसकी हाइट है, जो उसकी लंबाई है, वह देखकर ऐसा लगता है कि मानो जो है किसी ने ऊपर से उसको दबा कर छोटा कर दिया हो। यानी इसकी हाइट जो है इस सखी से कम रहती है। दो पैसों में आने वाली जो खंजड़ी रहती है ऊपर, उसके ऊपर जो आवृत्ति रहती है, वो कह रही है कि झिल्ली के समान पतले चर्म से मढ़े हुए और भीतर की हरी हरी नसों को झलक देने वाले उस दुबले हाथों और पैर न जाने किस अज्ञात भय से अवसन्न रहते थे। यानी कि उसकी जो Vrinda की काया थी वह बिल्कुल ही बहुत ही कमजोर थी, ठीक है, जिससे उसके ऊपरी चर्म यानी कि उसकी जो ऊपरी चर्म होता है, चमड़ा होता है, उसमें एकदम रक्त का संचार ही नहीं था। उसकी हरी हरी नसों को यहाँ बताया जा रहा है कि स्पष्ट दिखाई दे रही थी। उसकी जो पैर थे वह एकदम ही क्या थे, वो अवसन्न थे, यानी कि उसमें बेजान से थे, उसमें जान ही नहीं थे। कहीं कहीं कुछ आहट होते हुए उसके विचित्र रूप से चौंक पड़ना, यानी कि भयग्रस्त हो जाना, और पंडिताइन चाची का स्वर कान में पड़ते ही उसके सारे शरीर का थरथरा जाना, यानी कि कंपायमान हो जाना, और उसके शरीर का थर्राना साथ ही साथ मेरे विस्मय को बढ़ा ही नहीं देता, बल्कि मुझे भी अचंभित कर देता था। और प्रत्युत यानी कि उसके उत्तर में जो है उसे भय में बदल देता, और Vrinda की आँखें तो उस पिंजड़े में जो है बंद चिड़िया की याद दिलाती थी। जैसे जब किसी पिंजड़े में कोई चिड़िया जो है बंद हो जाती है तो उसकी उस समय जो अवस्था होती है बहुत ही दीन हो जाती है। उसको ये आस रहता है कि मुझे कब यहाँ से आज़ाद किया जाएगा। ठीक जो है वही अवस्था यहाँ पर Vrinda की थी। अब जो है, एक बार जब दो तीन करके तारे गिनते गिनते उसने एक चमकीले तारे की ओर उंगली उठाकर कहा तो वह रही मेरी अम्मा। तो फिर तब तो मेरे आश्चर्य का ठिकाना ही न रहा। और साथ ही साथ जो है, सबकी अम्मा एक तारों में होती है और एक घर में। पूछने पर जो है, Vrinda ने अपने ज्ञान कोष में से कुछ कण मुझे दिए और तब मैंने ये जाना कि जिस अम्मा को ईश्वर बुला लेता है कि वह क्या होता है, वह एक तारा बनकर ऊपर से बच्चों को देखती रहती है। ऐसा मैं वहां पर समझी। साथ ही साथ जो सज धज कर घर में आती वह Vrinda की नई अम्मा जैसी होती। यानी कि यहाँ पर Vrinda की सखी भी क्या थी, वह असमंजस में थी। मेरी बुद्धि सहज की पराजय स्वीकार करना नहीं जानती। सहज पराजय यानी आसानी से जो पराजित हो जाए। इसी से मैंने सोचकर कहा कि तुम नई अम्मा को पुरानी अम्मा क्यों नहीं कहती, फिर वे नई जो है रहे न रहेंगी और नहीं डांटेंगी। Vrinda को उस मेरा उपाय जचा नहीं, क्योंकि वह तो अपनी पुरानी अम्मा को खुली पालकी में लेट कर जाते हुए जो है आ, हाँ लेट कर जाते और नई को बंद पालकी में बैठकर आते देख चुकी थी। अब देख रहे हैं, एक को लेट कर जाते हुए और दूसरे को लेट कर आते हुए देखे। यहाँ दो प्रकार की अवस्थाएं बन रही हैं। अतः किसी को भी पदच्युत करना उसके लिए कठिन था। ठीक है, उसकी कथा से मेरा मन तो सचमुच क्या हो गया था, आकुल हो उठा था। अतः उसी रात मैंने जो है क्या किया, बहुत अनुनय पूर्वक जो है कहा कि तुम कभी तारा मत बनना। यानी सारी परिस्थितियों को समझते हुए उसने कहा कि तुम कभी तारा मत बनना, चाहे भगवान कितना ही चमकीला तारा बनावे। माँ बेचारी मेरी विचित्र मुद्रा पर विस्मित होकर जो है कुछ बोल भी नहीं पाए। इस प्रकार से यहाँ पर Vrinda के द्वारा उस पंडिताइन चाची के थ्रू अनेकों अत्याचार होते हैं। एक दिन जो है याद आता है कि चूल्हे पर चढ़ाया हुआ दूध उफना जा रहा था। Vrinda के नन्हे नन्हे हाथों ने उसको क्या किया, पतली पतीली उतारी और अवश्य पर उसमें जो है उसकी उंगलियों से छूटकर पैरों पर गिर पड़े। खौलते दूध जो है उसके पैरों पे गिर जाते हैं और दरवाजे पर खड़ी Vrinda का रोना देख तो मैं हतबुद्ध सी रह गई, यानी कि एकदम अवाक रह गई। साथ ही साथ पंडिताइन चाची से कहकर वह दवा क्यों नहीं लगवा लेते, ये मैंने कहा। यह समझना मेरे लिए कठिन था क्योंकि मैं पूर्ण रूप से नहीं समझ पा रही थी। उस पर जब Vrinda मेरे हाथ जोड़कर अपने धड़कते हुए हृदय पर जो है से लगाकर कहीं छिपा देने की आवश्यकता बताने लगी, तब मेरे लिए कुछ रहस्यमय हो चुका, यानी कि तब मैं पूर्ण रूप से नहीं समझ पाई।
ठीक है? और उसे मैं अपने घर में खींच लाई अवश्य, पर होता क्या है कि न ऊपर के खंड में माँ के पास ले जा सकी और न छिपने के लिए स्थान खोज सकी। अच्छा इतने में जो है दीवार, दीवारें लांघ कर आने वाले पंडिताइन चाची की उग्र स्वर ने भय से हमारी दिशाएँ रोक दी। जैसे ही हमें ये पता चला कि वो आ रही हैं तो फिर हम लोग भयग्रस्त हो गए। इसी हड़बड़ाहट में हम दोनों उस कोठरी में जाकर घुसे और छिप गए, जिसमें गाय के लिए घास जो है भरी जाती थी। मुझे तो घास की पत्तियाँ भी चुभ रही थी, कोठरी का अंधकार भी कष्ट दे रहा था और परंतु Vrinda अपने जले पर पैरों घास में छिपाए और दोनों ठंडे हाथों से मेरा हाथ दबाए ऐसी बैठी जैसे मानो घास का चुभता हुआ जो है ढेर रेशमी बिछौना बन गया हो। तो इस प्रकार से वो पूरी तरह से सहमी हुई थी, ठीक है, जिसे वह किसी प्रकार से अपना बचाव कर रही थी पंडिताइन चाची से। अब जो है आगे की जो इसमें स्टोरी है, कहते हैं कि जो बाल सखी थी उस Vrinda की, वो मैं तो शायद ही सो गई थी, क्योंकि जब घास निकलने के लिए आया हुआ गोपी इस अभूतपूर्व दृश्य की घोषणा करने के लिए कौतूहल मचाने लगा तो जो है मैंने, तब मैंने आँखें मलते हुए पूछा, क्या सवेरा हो गया? फिर जो है माँ ने Vrinda के पैरों के जलते हुए या पैरों पर तिल का तेल और चूने का पत्थर, यानी कि चूने का जो है पानी लगाकर जब अपने विशेष संदेश वाहक के साथ उसे घर भिजवा दिया, तब उसकी क्या जो है दशा हुई, यह बताना अत्यंत ही कठिन है। पर इतनी तो मैं अवश्य ही जानती हूँ कि उस पंडिताइन चाची के न्याय विधान में न क्षमा का स्थान था और न ही अधिकार का। फिर कुछ दिनों तक मैंने Vrinda को घर के आँगन में काम करते नहीं देखा। उसके घर आँगन में माँ ने मुझे क्या किया, रोक दिया और जो है प्रायः कुछ अंगूर और सेब लेकर वहाँ आती जाती। वह खुशामद करने पर रुकिया ने बताया कि उस घर में महारानी आई है, यानी कि पूरा उनका व्यवहार क्या हो गया था, पूर्ण रूप से परिवर्तित हो गया था, बदल चुका था उस सखी की माँ का। अब जो है क्या वे मुझसे नहीं मिल सकती? पूछने पर वह मुँह पर कपड़ा ठूस कर क्या करने लगी, हंसने लगी, ठीक है। और वह जब मेरे मन का कोई समाधान नहीं हो सका, यानी कि जब मैं उस तथ्य को नहीं समझ पाए, तब जो है एक दिन दोपहर को सबकी आंच, आँख जो है आँख बचाकर जो है ये Vrinda के घर पहुँची। तो नीचे के सुनसान खंड में मैंने क्या देखा कि जो ये Vrinda थी वह ग-, उसकी जो है नीचे के सुनसान खंड में Vrinda जो थी वह अकेली लेटी हुई थी और उसकी जो आँखें थी वह गड्ढे में धंसी हुई थी और मुख दोनों से भर कर न जाने कैसा हो गया था और बिछौने जो है मैली चादर के नीचे छिपा जो शरीर था वह बिछौने आ, हाँ उसका जो शरीर था वह था एकदम भिन्न जान पड़ता था कि वह उसके बिछौने अलग हैं, उसका शरीर अलग है। इस प्रकार से वहाँ देखने को मिला। और साथ ही साथ डॉक्टर की दवा की शीशियाँ, सिर पर हाथ फेरना और साथ ही साथ माँ और बिछौने के चारों ओर चक्कर काटते हुए क्या करना, बाबूजी के बिना भी बीमारी का अस्तित्व है। इस प्रकार से मतलब तमाम जो है यहाँ पर तथ्य वहाँ पर मिलते हैं। किंतु फिर भी मैं यह नहीं जानती थी कि इसी से उस अकेली Vrinda के पास खड़ी होकर जो है मैं चकित सी दीवारों की तरह की ओर देखती रही। Vrinda जो थी ने ही कुछ संकेत और अस्पष्ट शब्दों में बताया कि नई जो अम्मा मोहन के साथ ऊपर के खंड में रहती हैं, शायद चेचक के डर से। आप जानते हैं चेचक एक प्रकार की बीमारी होती है, तो यहाँ पर चेचक शब्द आया है, तो इसको माता का भी स्वरूप दिया जाता है। सवेरे शाम बरौनी आकर उसका काम कर जाती थी। बरौनी यहाँ पर एक नौकरानी है, उसका जिक्र है। फिर तो Vrinda को देखना संभव न हो सका और क्योंकि मेरे इस आज्ञा उल्लंघन से माँ बहुत चिंतित हो उठती थी। एक दिन सवेरे ही रुकिया जो थी उनसे न जाने क्या कहा कि वे रामायण बंद कर बार बार आंख पोंछती हुई Vrinda के घर चल दी। से जाते जाते जो है वे मुझे बाहर न निकलने का आदेश देना भी भूल गए। हमेशा आदेश देते थे कि घर से बाहर न निकलना, लेकिन उस दिन जाते जाते घर का आदेश बाहर निकलना न निकलना, इस आदेश को देना वह भूल गए। आगे जो है एक दिन सवेरे ही रुकिया ने उनसे न जाने क्या कहा कि वह रामायण बंद किया और अपनी आंखों को पोंछते हुए Vrinda के घर चल देती हैं और जाते जाते वह मुझे बाहर न निकलने का आदेश भी देती हैं, नहीं दे पाती हैं। और साथ ही साथ इसलिए वह इधर उधर झांक कर देखना आवश्यक हो गया, क्योंकि वह जो सखी थी वह बेसब्री से जो है उतावली हो चुकी। और अतः खिड़की से झांक कर जब मैंने देखा कि दरवाजे पर कुछ और अतिरिक्त आदमी भी दिख रहे हैं और उसके अतिरिक्त कुछ वहां दिखाई नहीं दिया, तब जो है उसे मैं जानती थी कि हो सकता है कि उसके घर पे उसका विवाह हो रहा हो, लेकिन तो किसका आदि प्रश्न इस सखी के मस्तिष्क में गूंज रहे थे और उसने बुलाया तक नहीं। इस अचिंत्य अपमान से मेरा मन बहुत आहत हो गया, ये सखी कह रही है, है ना। और फिर वो कहती है कि आहत से मेरा जब मन सब गुड़ियों की साक्षी बनाकर Vrinda को शुभ कार्यों में न बुलाने की प्रतिज्ञा करने लगा, तभी जो है क्या होता है, <clears throat> कई दिन Vrinda के घर झांक कर जब मैंने माँ से उसके जो है ससुराल लौटने के संबंध में जब प्रश्न किया तो उसके प्रत्युत्तर में क्या उत्तर मिला कि अब पता चला कि वह तो अपनी आकाश वासिनी जो है, आकाश वासिनी अम्मा के पास चली गई। तो उस दिन से मैं प्रायः जो है चमकीले तारों के आसपास फैले छोटे तारों में Vrinda को ढूँढने लगती, यानी कि ढूंढती रहती, पर इतनी दूर से पहचानना असंभव था। यानी कोई पहचान सकता है क्या? नहीं पहचान सकता है। अब यहाँ पर कई दिनों तक Vrinda के घर जब झांक कर जब मैंने माँ से पूछा, उसके ससुराल लौटने के संबंध में प्रश्न किया, अब पता चला कि वह तो अब आकाशवासिनी हो गई है, यानी कि अब वह जो है अपने अम्मा के पास चली गई। उसी दिन से जो है मैं प्रायः चमकीले तारों में ही जो है आसपास फैले उन छोटे छोटे तारों में Vrinda को ढूंढती, पर इतना दूर से पहचानना असंभव था। तब से कितना समय बीत चुका, पर Vrinda और उसकी नई अम्मा की कहानी शेष कुछ नहीं, कभी हो सकेगी या नहीं इसे कौन बता सकता है, शायद कोई नहीं। तो ये जो अध्याय था Vrinda का, यह बहुत ही अच्छा था, ऐसा उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।